नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे शहद का गलत तरीके से इस्तेमाल करने से आपको क्या नुकसान हो सकता है। ये तो सभी को पता है कि शहद प्रकृति की अनमोल then है। शहद का नियमित सेवन करने से शरीर को स्फूर्ति, शक्ति और ऊर्जा मिलती है। जहां एक और सही तरीके से शहद का इस्तेमाल स्वास्थ्य के लिए अमृत के समान है, वहीं दूसरी ओर यदि इसका गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो यह आपके शरीर के लिए जहर भी बन सकता है। आइए आपको बताते हैं कि शहद किन गलत तरीकों से इस्तेमाल करने से जहर बन सकता है। गर्म आहार के साथ शहद का नुकसान। शहद को वजन कम करने के लिए गुनगुने पानी में डालकर पिया जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शहद को गर्म खाद्य पदार्थों के साथ खाने से यह जहर का काम करता है। इसलिए आयुर्वेद के अनुसार शहद को कभी भी गर्म खाद्य पदार्थों के साथ न खाएं और न ही कभी शहद को आंच पर पकाएं। ऐसा करने से वह जहर के समान काम करता है। चाय और कॉफ़ी में भी शहद का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अगर कभी भी चाय या कॉफ़ी में चीनी की जगह शहद का प्रयोग करेंगे तो वह भी जहर का ही काम करेगा। इसलिए चाय कॉफ़ी में शक्कर का ही सेवन करें। मीट, मछली इसके साथ भी शहद का सेवन सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, क्योंकि इनके साथ शहद के सेवन से शहद जहर बन जाता है। चीनी के साथ शहद मिलाना अमृत में विष मिलाने के समान होता है, जो सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदेह होता है। इसलिए कभी भी चीनी के साथ शहद का सेवन न करें, बल्कि चीनी की जगह शहद का ही सेवन करें। ये सेहत के लिए बहुत लाभदायक होता है। दूध, घी के साथ शहद का सेवन भी हानिकारक होता है। वहीं शहद में दूध या घी बराबर मात्रा में मिलाकर लेना भी हानिकारक है। इसके अलावा तेल, मक्खन आदि के साथ भी शहद का सेवन नहीं करना चाहिए। इन सब चीज़ों में शहद मिलाने से यह जहर का काम करता है और हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह बन जाता है। दोस्तों, शहद की अधिक मात्रा लेना भी उचित नहीं होता है। ऐसा करना भी नुकसानदायक होता है, इससे अतिसार रोग हो सकता है। इसलिए शहद दिन में दो या तीन बार एक चम्मच ही लें। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।